Hello friends, welcome again. Geography की अपनी क्लास में अब तक हमने डिस्कस किया है ब्रह्मांड की उत्पत्ति, सोलर सिस्टम यानी कि सौर मंडल और हमारे अपने प्लैनेट अर्थ यानी कि पृथ्वी के बारे में। और आज हम बात करेंगे Geographical time scale यानी कि भूवैज्ञानिक समय सारणी के बारे में। तो आइए चलिए शुरू करते हैं।
हमारी पृथ्वी का निर्माण आज से करीब 450 करोड़ वर्ष पूर्व हुआ और तब से लेकर अब तक इसके इतिहास में पृथ्वी पर अनेकों क्रमिक परिवर्तन हुए। इन क्रमिक परिवर्तनों के समय सीमा युक्त अध्ययन को भूवैज्ञानिक समय सारणी कहते हैं। अर्थात पृथ्वी के इतिहास की घटनाओं का कैलेंडर भूवैज्ञानिक समय सारणी कहलाता है। पृथ्वी के जीवन काल को पांच महाकल्पों और चार युगों तथा सोलह कल्पों में विभाजित किया गया है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये कौन-कौन से महाकल्प हैं और किस-किस तरीके से इसको पूरा डिवाइड किया गया है पृथ्वी के इतिहास को। अब आइए हम इसको एक-एक करके डिस्कस करते हैं काफ़ी डिटेल में। तो सबसे जो पुराना समय है, जो सबसे प्राचीन बिल्कुल शुरुआत का समय है, वो है एजोइक, उसे कहा जाता है एजोइक। यह सबसे प्राचीनतम महाकल्प है जिसका समयकाल 4.6 अरब वर्ष पूर्व से 60 करोड़ वर्ष पूर्व तक माना जाता है। इसके अंतर्गत दो कल्प आते हैं, पहला है आर्कियन कल्प और दूसरा है प्री कैम्ब्रियन कल्प। तो इसमें से आर्कियन कल्प में क्या है कि यह सबसे प्राचीनतम कल्प है। इस कल्प में जीवों की उत्पत्ति नहीं हुई थी, यानी कि इस वक्त धरती पर कोई भी जीव नहीं था। और इस युग में ग्रेनाइट एवं नीस चट्टानों की प्रधानता थी। इसके बाद आता है प्री कैम्ब्रियन कल्प। इस कल्प में पृथ्वी तरलावस्था से ठोस अवस्था में परिवर्तित हुई, जिसमें भूपटल का निर्माण हुआ। देखिए, पहले जो पृथ्वी थी वो बहुत ज़्यादा गर्म थी और इस वजह से वो लिक्विड फॉर्म में लगभग लगभग थी, थोड़ा जो है तरल में, कुछ ठोस में। लेकिन जो है इस वक्त में क्या हुआ कि प्री कैम्ब्रियन कल्प में जो है ये ठोस अवस्था में आ गई थी। और पृथ्वी बनी कैसे है? पृथ्वी बनी है बहुत सारे जो है डस्ट, धूल और गैस वगैरह से बनी है, ठीक है। तो ये ना सोचिएगा कि ये तरल में कैसे हो सकती थी, कभी ये गैस फॉर्म में भी थी, फिर ये इकट्ठा इकट्ठी हो होके बन गई गुरुत्वाकर्षण की वजह से तरल और फिर ठोस फॉर्म में आ गई। तो आइए चलिए देखते हैं आगे।
चर्नियन हलचल से अरावली, धारवाड़, छोटा नागपुर, कुटप्पा, लॉरेशियस पर्वत का निर्माण हुआ। तो देखिए यहाँ पर जो है जो अरावली पर्वत है, अरावली पर्वत और धारवाड़ पर्वत, छोटा नागपुर पर्वत, ये सभी भारत के जो पर्वत हैं ये किस समय में आए हैं? प्री कैम्ब्रियन कल्प में आए हैं। इनका निर्माण प्री कैम्ब्रियन कल्प में हुआ है। और भारत का ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि भारत की सबसे प्राचीन यानी सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है, तो इसका सही जवाब है अरावली पर्वत श्रृंखला। ठीक, तो चलिए अच्छा आगे अब देखते हैं कि पृथ्वी के ठंडे होने से जलवाष्प कणों का निर्माण एवं तीव्र वर्षा हुई, जिससे महासागर का विकास हुआ। किंतु महासागरों में गर्म जल था, तो क्योंकि पृथ्वी बहुत गर्म थी और यहाँ पर टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा था, तो इस समय जो महासागरों का पानी था तो वो भी गर्म जल से बना हुआ था, मतलब उसमें पानी भी गर्म था। इस समय में होने वाली प्रमुख जैविक घटनाएं क्या हैं? ये हैं सागरीय घास का उद्भव, यानी कि सबसे पहले यहाँ पर घास बन गई थी समुद्र की, और गर्म आदि महासागर में एक कोशिकीय जीवन की उत्पत्ति हुई, जैसे कि साइनोबैक्टीरिया। देखिए ये क्वेश्चन जब भी आपके सामने आए कि धरती पर जीवन की शुरुआत कहाँ से हुई है, तो वो हुई है समुद्र से। और सबसे पहले एक कोशिकीय जीवों का निर्माण हुआ था, जैसे कि साइनोबैक्टीरिया का। इसके बाद का समय है पैलियोजोइक। तो पैलियोजोइक क्या है कि इस समय काल में लगभग जो है 600 मिलियन वर्ष से 230 मिलियन वर्ष तक ये रहा पैलियोजोइक युग, और इसे छह कल्पों में विभाजित किया जा सकता है। और ये छह कल्प हैं कौन-कौन से? कैम्ब्रियन कल्प, ऑर्डोविसियन कल्प, सिलूरियन कल्प, डेवोनियन कल्प, कार्बोनिफरस कल्प और पर्मियन कल्प। तो इन्हें हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आता है कैम्ब्रियन कल्प, जो कि 600 से 500 मिलियन वर्ष तक का इसका समय रहा। और इस समय होने वाली प्रमुख भौतिक घटनाओं में क्या हुआ है, इस कल्प में कैम्ब्रियन हलचल हुई, जिसके परिणाम स्वरूप विंध्य पर्वत, यूएस के कैम्ब्रिज चट्टानों का निर्माण हुआ, सागरों का विस्तार हुआ और अवसादी चट्टानों का निर्माण हुआ। तो अब आप देख सकते हैं कि ये जो कैम्ब्रियन कल्प है, इस समय में भारत में जो है कौन से पर्वत हैं, विंध्य पर्वत का निर्माण हुआ है। ठीक, तो इसका मतलब ये भी है कि अरावली, अरावली पर्वत और ये जो छोटा नागपुर पर्वत श्रृंखला है, इसकी तुलना में विंध्य पर्वत श्रृंखला जो है नए पर्वत हैं और अवसादी चट्टानों का निर्माण इस समय में शुरू हुआ था। इस समय में होने वाली प्रमुख जैविक घटनाओं में सारगैसो घास की उत्पत्ति हुई और समुद्र में सूक्ष्म रीढ़ युक्त जीवों का विकास हुआ। इसके बाद आता है ऑर्डोविसियन कल्प, जिसका समय माना जाता है 500 से 440 मिलियन वर्ष का समय।
और इस समय होने वाली प्रमुख घटनाओं में क्या है कि सागरीय क्षेत्र में ज्वालामुखी क्रिया सक्रिय हो गई और सागरीय जल का उतार चढ़ाव जारी रहा, जिससे अमेरिका का लगभग आधा हिस्सा डूब गया था। और इसके अलावा इस समय में होने वाली प्रमुख जैविक घटनाओं में समुद्री जल में रेंगने वाले जीवों का विकास हुआ। तो पहले तो देखिए कि केवल एक कोशिकीय जीव थे और अब जो है ऐसे जीव हैं जो कि रेंगते हैं। इस तरीके के जीवों का विकास यहाँ पर हो चुका था। इसके बाद सिलूरियन कल्प आता है, जिसका समय 444 से 440 मिलियन वर्ष तक का है। इस समय होने वाली प्रमुख भौतिक घटना में इस युग में पर्वत निर्माण कार्य कॉलिडोनियन हलचल हुई, जिसके परिणाम स्वरूप अल्पेशियन पर्वत, यूएसए, स्कॉटलैंड पर्वत, यूरोप, सतपुड़ा पर्वत आदि का निर्माण हुआ। तो भारत में आप देख सकते हैं कि विंध्य पर्वत के बाद भी कौन सा पर्वत का निर्माण हुआ? सतपुड़ा के पर्वत का। और जैविक घटनाओं में क्या हो रहा है कि इस कल्प में जो है रीढ़ की हड्डी वाले जीवों का विकास हुआ, इसलिए इस काल को रीढ़ की हड्डी वाले जीवों का काल कहा जाता है। इसके अलावा शैवाल का विकास एवं विस्तार भी इसी युग में हुआ था। इसके बाद आता है डेवोनियन कल्प। डेवोनियन कल्प का समय सीमा है 400 से 350 मिलियन वर्ष का। और इस समय होने वाली प्रमुख भौतिक घटना में ज्वालामुखी क्रिया अत्यधिक सक्रिय हो गई थी और जमीन पर वृक्षों का विस्तार हुआ। तो अब आप देख सकते हैं कि क्या हो रहा है कि धरती पर अब जो है जो जीवन है वो समुद्र से पृथ्वी की तरफ भी आ गया है और जमीन पर वृक्षों का विस्तार हो गया है। जबकि जैविक घटनाओं में और क्या हो रहा है कि शार्क मछली का उद्भव हुआ। देखिए शार्क जो है धरती की बेस्ट, सबसे बेहतरीन शिकारी है। क्यों? क्योंकि ये इतनी पुरानी है, 400 मिलियन साल पहले से जो है ये यहाँ धरती पर मौजूद है और तब से इसमें इतना परफेक्शन आ चुका है कि ये बेस्ट शिकारी है हमारी धरती पर। तो शार्क मछली का उद्भव हुआ तथा अन्य मछलियों की संख्या में काफ़ी वृद्धि हुई। इसके बाद आता है कार्बोनिफरस कल्प, जिसका समय है 350 से 270 मिलियन वर्ष। तो इस समय होने वाली प्रमुख भौतिक घटनाओं में इस युग में भ्रंशों में वृक्षों के दबने से गोंडवाना क्रम की चट्टानों का निर्माण हुआ, जिसमें कोयले के व्यापक निक्षेप मिलते हैं, इसीलिए इसे कोयला युग भी कहते हैं। देखिए कोयला बनता कैसे है? कोयला असल में जो पेड़ होते हैं, पेड़ ज़मीन में नीचे दब जाते हैं और बहुत ज़्यादा दबाव और तापमान की वजह से बहुत लंबे समय तक रहने के कारण जो लकड़ी होती है वो कोयले में बदल जाती है। तो इसी तरीके से कोयले का निर्माण हुआ और यही वजह है कि इसे कोयला युग भी कहा जाता है। इस समय होने वाली प्रमुख जैविक घटना में क्या है कि उभयचरों का विकास हुआ। उभयचर मतलब ऐसे जीव जो पानी में भी रहते हैं और ज़मीन पर भी रह सकते हैं, जैसे कि मेढक। तो इस तरीके के जीवों का विकास हुआ और रेंगने वाले जीव जल से स्थल में भी आए।
जंगलों का भी इस समय में काफ़ी विस्तार हुआ। इसके बाद आता है पर्मियन कल्प। पर्मियन कल्प 270 से 230 मिलियन वर्ष पहले की ये बात है, ये इसका समय काल है। और इस समय होने वाली प्रमुख भौतिक घटना क्या है कि हार्सिनियन हलचल के प्रभाव से ब्लैक फॉरेस्ट तथा वासजेज जैसे भ्रंशोस्त पर्वतों का निर्माण हुआ और भारत में दामोदर श्रेणी के कोयले का विस्तार हुआ। जैविक घटनाओं में स्थल भाग में विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीवों विशेषकर कीड़ों का विकास एवं विस्तार हुआ था इस युग में, यानी कि पर्मियन कल्प में। इसके बाद आता है मैसोजोइक कल्प। तो मैसोजोइक इस महाकल्प की समय अवधि है 230 से 70 मिलियन वर्ष, यानी कि आज से 230 से 70 मिलियन साल पहले तक की समय को कहते हैं मैसोजोइक कल्प। और इस महाकल्प के अंतर्गत तीन कल्प आते हैं। पहला है ट्रियासिक कल्प, दूसरा है जुरासिक कल्प और तीसरा है क्रिस्टेशियस कल्प। तो ये जो ट्रियासिक कल्प है इसको क्या कहते हैं कि पेजिया का विखंडन प्रारंभ हुआ जो जुरासिक काल तक चला। इस काल में उड़ने वाले सरीसृपों तथा स्तनधारी जीवों का विकास हुआ। इसके बाद आता है जुरासिक कल्प। पेजिया का विखंडन जारी रहा और पुष्प वाली वनस्पतियों की उत्पत्ति हुई। देखिए पेजिया एक ज़मीन का बहुत बड़ा टुकड़ा था। पहले ऐसा बोला जाता है कि जो सारे महाद्वीप थे वो एक ही जगह पर थे और जिस भूखंड को जो है पेजिया कहा जाता था, और ये टूट टूट कर अलग होते गए और आज का वर्तमान रूप लिया कि एशिया, यूरोप, अमेरिका सारे अलग अलग महाद्वीप बन गए हैं। तो यही पेजिया का विखंडन जारी रहा और पुष्प वाली वनस्पतियों की उत्पत्ति हुई। तो अब जो है ऐसी वनस्पतियां होने लगी यहाँ पर जिनमें जो फूल होते हैं। उड़ने वाले पक्षियों का विकास हुआ और डायनासोरों का प्रभुत्व रहा। देखिए जो जुरासिक कल्प था इस समय में इस धरती पर निश्चित रूप से पूरी तरह से डायनासोर जो थे उनका साम्राज्य था, क्योंकि आसमान में, ज़मीन पर, समुद्र में हर जगह डायनासोर ही सबसे बड़े शिकारी थे। इसके अलावा क्रस्टेशियस कल्प आता है तीसरा, जो कि ज्वालामुखी के दरारी उद्भेदन से पठारों का विकास एवं विस्तार हुआ, जैसे भारत के दक्कन के पठार का निर्माण इसी काल में हुआ था। इसके अलावा रॉकी एवं एंडीज पर्वत की उत्पत्ति भी इसी काल में हुई। अब हम बात करेंगे इसके बाद सेनोजोइक युग की। इस महाकल्प की समयावधि है 70 मिलियन वर्ष से 10 लाख वर्ष पूर्व तक का समय, यानी आज से 10 लाख से 70 मिलियन पहले जो समय था वो था सेनोजोइक महाकल्प। इस महाकल्प को पांच कल्पों में विभाजित किया जा सकता है और ये पांच महाकल्प कौन-कौन से हैं? पेलियोसीन कल्प, इओसीन कल्प, ओलिगोसीन, मायोसीन और प्लायोसीन। तो इनमें भी हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आता है पेलियोसीन कल्प। रॉकीज पर्वत का विस्तार हुआ इसमें। इसके अलावा इस कल्प में अल्पाइन पर्वत का निर्माण हुआ। इसी कल्प में मानव कपि का विकास हुआ था। यानी देखो, जो इंसान है उनकी उत्पत्ति, उनका विकास जो हुआ है वो कपि से हुआ है, तो मानव कपि का इस समय में विकास हो गया था। स्तनधारी जीवों का काल इसे कहा जाता है। स्तनधारी यानी कि मैमल्स, यानी वो जीव जो अपने बच्चों को जन्म देते हैं और उन्हें दूध पिलाते हैं और इस तरीके से वो विकसित होते हैं। जबकि ये जो डायनासोर वगैरह थे ये ओविपोरस थे। ओविपोरस मतलब ऐसे जीव जो अंडे देते हैं और फिर जब जीवों का विकास होता है तो फिर वो डायरेक्ट खाना खाने में सक्षम होते हैं, उन्हें दूध दूध पिलाने की ज़रूरत नहीं होती, ये सिस्टम उनका नहीं होता। तो पहले ओविपोरस जीव थे यानी जिनका अंडों से विकास होता था, लेकिन इस समय में स्तनधारी जीवों का इसे काल कहा जाता है क्योंकि अब स्तनधारी जीव अधिक विकसित हो रहे थे। इसके बाद आता है डयोसीन कल्प। इस काल में ट्रांस हिमालयन पर्वत का निर्माण हुआ। हिंद अटलांटिक महासागर वर्तमान स्वरूप में आए और हाथी, घोड़ा, सुअर इनका सबका विकास हुआ था। और ये सभी देखिए मैमल्स हैं, ये सभी स्तनधारी जीव हैं। इसके बाद है ओलिगोसीन। तो ये जो है वृहद हिमालय की उत्पत्ति हुई इस समय। तो अब आप देख सकते हैं कि सबसे आखिर में जो है हिमालय पर्वत हो रहा है, सतपुड़ा के भी बाद अब हिमालय पर्वत का नंबर आया है, जो कि भारत का सबसे नया जो है पर्वत श्रेणी है, पर्वत श्रृंखला है। इसके अलावा कुत्ता, बिल्ली, गाय, भालू तथा पूंछहीन बंदरों का विकास इस समय में हुआ था। इसके बाद है मायोसीन कल्प, जब मध्य हिमालय की उत्पत्ति हुई। साथ ही साथ बतख, सारस, हाथियों, पेंगुइन आदि का विकास इस समय में हुआ था। इसके बाद है प्लायोसीन कल्प, जब शिवालिक हिमालय की उत्पत्ति हुई। तो हिमालय में भी सबसे बाद में आप देख सकते हैं कि शिवालिक हिमालय की उत्पत्ति हुई है और मानव की उत्पत्ति भी इसी काल में हुई थी। इसके बाद आता है नियोजोइक। इस महाकल्प की समय अवधि 10 लाख वर्ष से वर्तमान तक मानी जाती है, यानी कि आज से 10 लाख साल पहले से अभी तक का जो समय है ये है नियोजोइक कल्प, महाकल्प, और ये अभी चल रहा है। इस महाकल्प को दो कल्पों में विभाजित किया जा सकता है। पहला है प्लीस्टोसीन और दूसरा है होलोसीन। तो प्लीस्टोसीन जो है इस समय में होने वाली प्रमुख भौतिक घटनाओं में क्या हुआ है, आइए देखते हैं। इस युग में पृथ्वी का तापमान इतना नीचे आ गया था कि उत्तरी अमेरिका, यूरोप, अंटार्कटिका आदि के अधिकांश भूपटल हिम की मोटी चादर से ढक गए थे। इन्हें हिमयुग की संज्ञा दी गई है।
हिमयुग के प्रभाव से अमेरिका तथा यूरोप में अनेकों झीलों का विकास हुआ। जैसे उत्तरी अमेरिका में पांच महान झीलों का निर्माण इसी काल में हुआ था। तो देखिए, जैसे अभी हम लोग जो है ग्लोबल वार्मिंग की समस्या से जूझ रहे हैं, लेकिन इस समय में क्या था कि बहुत ही ज़्यादा ठंडक थी और लगभग पूरा जो धरती का जो उत्तरी हिस्सा है वो बर्फ़ से ढक गया था। इस समय होने वाली प्रमुख जैविक घटनाओं में मानव ने अपनी जन्मस्थली अफ्रीका से विभिन्न क्षेत्रों में प्रवेश किया। अतः भारत में मानव का विस्तार इसी काल में हुआ। तो देखिए, एक बात और आपको यहाँ बतानी ज़रूरी है कि जो इंसान है उसका जो है उसकी ओरिजिन जो है वो अफ्रीका में हुई है। तो हम सभी लोग जो है, यानी हमारे हम सभी के पूर्वज जो हैं वो किसी न किसी समय पे अफ्रीका से ही निकल के अलग-अलग जगहों पर पहुँचे हैं और हम सभी मूल निवासी कहाँ के हैं? अफ्रीका के, और वहीं से बाकी दुनिया में फैले हैं। इसके बाद आता है होलोसीन कल्प। इस कल्प का समय 11,000 वर्ष पूर्व से अब तक का माना जाता है। इस समय होने वाली प्रमुख घटनाओं में इस काल में तापमान लगातार बढ़ता जा रहा है। तो अब आप देख सकते हैं कि इस समय बड़ी प्रॉब्लम बनी हुई है ग्लोबल वार्मिंग। तो इस समय में तापमान लगातार बढ़ता जा रहा है, जिससे जलवायु परिवर्तन जैसी घटना देखने को मिलती है। इसी काल में कृषि एवं पशुपालन की शुरुआत हुई थी और मानव का पूर्ण विकास भी इसी समय में हुआ। तो दोस्तों, ये थी भूवैज्ञानिक समय सारणी। हमारी पृथ्वी का निर्माण आज से करीब 450 करोड़ वर्ष पूर्व हुआ और तब से लेकर अब तक इसके इतिहास में पृथ्वी पर अनेकों क्रमिक परिवर्तन हुए। इन क्रमिक परिवर्तनों के समय सीमा युक्त।